धौलपुर शहर के निहालगंज थाना क्षेत्र में चोरों ने एक मकान को निशाना बनाते हुए नकदी के साथ लाखों रुपए के आभूषणों को पार कर दिया। घर के सभी लोग गर्मी होने की वजह से कूलर के सामने एक साथ सोए हुए थे। कूलर की आवाज की वजह से परिवार के लोगों को चोरी की वारदात का पता नहीं चल सका। मामला शिवनगर कॉलोनी नर्सरी गेट के सामने का है, जहां दो भाई रामदीन और रामप्रसाद एक ही मकान में रहते हैं। बीती रात को दोनों भाइयों का परिवार सो रहा था। इसी दौरान देर रात को अज्ञात चोरों ने छत के सहारे सीढ़ियों से होते हुए घर में घुसकर उनके कमरों के ताले तोड़ दिए। कमरे के ताले तोड़ने के बाद चोर लाखों रुपए के सोने चांदी के आभूषण और करीब छह लाख रुपए लेकर फरार हो गए। सुबह के पहर जब घर के लोग नींद से जागे तो उन्हें चोरी की घटना का पता चला। कमरे के ताले टूटा हुआ देखकर परिवारजनों के होश उड़ गए। अज्ञात चोर पांच सोने की अंगूठी, चार चूड़ी सोने की, एक चैन सोने की, एक जोड़ी ब्रजवाला सोने की तोड़ियां, करधनी और छह लाख रुपए की नकदी के साथ अन्य सामान लेकर फरार हुए हैं। पीड़ित रामदीन के पुत्र कृष्णपाल ने बताया कि उसके पिताजी नगर परिषद में नौकरी करते थे और गत वर्ष जुलाई में उनका रिटायरमेंट हुआ था, जिसका पैसा उन्हें मिला था। घटना की जानकारी पीड़ित ने निहालगंज थाना पुलिस को दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने चोरी की घटना का जायजा लिया। निहालगंज थाना एसएचओ ब्रजेंद्र सिंह ने पीड़ित दोनों भाइयों की रिपोर्ट दर्ज कर ली है।